देखिए हैं महाजश्य प्रदेश एक छोटा सा राज्य है ये ऐसा राज्य है जहां पर स्वयम वो अपने पाउं पर खड़ा नहीं हो सकता हैं बहुत कठिन प्रस्तितिया हैं वहां पर खेती करने के लिए नौ लाक के लगबग कसान परिवार हैं और इस में से अधिक्तर कसान वो हैं जिनके पास च्छे और छे बीगा से कम भूमी है जीवन यापन बहुत कठिनाई में वो चलाते हैं और अब नई खेती हो हो रही है और ओफ सीजन वेजिटेबल की हो रही है अभी ऐसा संकट नहीं आया जैसे बाकी भारत में आया है कसान पर उसका कारण है कि जो उत्पाद वो कर रहा है वो हो उसका जो कॉंटिटी है पूरे देश में कम है सेब आप जानते हैं जमु कश्मीर में पैदा होता है प्यूटियो हो गया है यह बहुत बड़ा संकट पैदा करेगा सेब की खेती में और थोड़ा ओफ सीजन वेजिटेबल है उससे यह हमाचा परदेश की खेती चलुती है लेकिन कठनाई में कसान है अखिल भारतिय किसान सबाज ने राजस्तान में एतियासी कांदोलन करके भारतिय जिनता पार्टी की वसंद्रा सरकार को जुखाने का काम किया है पसुधन की विक्री पे जो राजस्तान में बच्डे पे तीन साल की पाबंदी लगाई वी थी उसको दो साल कराने का काम किय है और जो समर्तन मुल्य पे पिछले तीन साल में कोई भी जिन्स राजस्तान की सरकार ने नहीं खरीदी थी पहली बार उड़द है मूंफ़ली है मूंग है वो खरीदने के लिए सरकार को बाद दे होना पड़ा है और डेड़ लाग मेट्रिक टन मूंग खरीदने के बाद बं कुंट्रल का है और उड़द में आज भी 5,000 रुपे कुंट्रल की MSP से नीचे बजार दर है निश्यद रूप से इसके खिलाप हम लड़ रहे हैं और मैं समझता हूं जिस तरह से राजस्तान में और मारास्ट्र में बाजपा की सरकार को जुकाया है इस देश की मोदी सरका को भी जुका कर इस देश के किसान को बचाएंगे किसान बचेगा तो देश बचेगा किसान बचेगा खिती बचेगी तो देश बचेगा और ये पुनित कारिये मैं समझता हूं अखिल बारतिय किसान सबा उन तमाम संक्रों को साथ लेकर के इस संगर्स को आगे है पूरे देश से जो हैं यहां पर किसान आए हैं और आप यह समझे के 21 राज्यों के लोग इसमें आए हैं हमारी मुख्य जो है दो मांग है एक है आपका स्वामी नाथन की जो रिपोर्ट है उसको लागू करना फसल का डियोडा दाम देना दूसरा है जितने परकार के भी कर कहार कंती क्षीडियेट, जो सतर्कार के भी उसको खत्म करना क्योंकि किसानों का ही कंचा जो है सरकार के ऊपर बराबर है क्योंकि हार शाल होता तो उसको भी लेकर के है दूसरा ये बटाईदार जो किसान है उनके लिए कानूर बने मंद्रेगा को जो है मजबूती से लागू किया जाए यहां जो भूमी हिंद किसान है उनके लिए मलखेती का प्रबंद किया जाए तो यह बहुत सारी मांग लेकर किसान यहां आपके दिल्ली में पिल जंडा यहां पर देख रहे हैं लाल जंडा रा जंडा पीला जंडा नीला आपी रा लासरी किसांड़ किसान ऑगोमीहीन खिसान, महिला किसान, इसेजिला किसानotyまेरी किसान लोगों ने ये एक बहुत ब्राड मंच बनाया और इसकी जरौत हमको किस्त लिए पड़ गई कि 184 किसान संगठन इस तरीके से घटे हुए कि मद्द प्रदेश के अंदे गोली चालन हुआ मनसौर में 6 जून को हुआ मैं उसी स्टेट से आता हूँ लेकिन इस बार कुछ हमने शुरू की और पूरे देश में 10,000 किलोमेटर की हमने यात्रा की 19 राज्यों की यात्रा की और लगभग 50 लाग से जादा किसानों से हमने का काम किया और उसके बाद में हम लोग ये किसान संसद कर रहे हैं इसके अंदर दो बिल पारित हुए हैं कल जो यहां पर पेश ह यह बिल पूरे देश के अंदर किसानों के पास में बुद्धजीवियों के पास में पाटियों के पास में सरकार के पास में सबके पास में हम लोग भेजेंगे हम चाहते हैं कि इसके अंदर अमेंडमेंट्मेंट्स आएं सुजहा हुआएं और इसके बाद में जो हम लोगो जैसे जिले में फ्रेन से पानी लाना पड़ा था और पिछले साल अच्छी खासी बारिश हुई तो सरकार ने पूरे के पूरे खेती में जो आना जाता है उसके भाव गिरा दिये और किसान की कंबर तोड़ दिये और आज अधिवासी भी किसान यहापर आया है और यहापर क्योंकि हम नदी में जो मचली की खेती की जाती उसको भी खेती बोलते तो खेती की परिवाशा भी आज इस किसान संसद ने एक परिपूर्न रूप से रखी हुई है और यहापर जिन मैलाओं के पतियों ने और भाईयों ने अत्मत्या की वो भी यहापर आया है और एक के अंदर रखा है पुरे देश में उसको लेके जाएंगे और आने वाले दिनों में इस किसान संसद के आवाज पुरे देश में हम लोग रखेंगे इसके लिए आ जाएंगे